हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, मैंने आपके साथ बिहार की फ़ेमस Seekh Kabab की recipe शेयर की, अवध की यानी लखनऊ की फ़ेमस गलावटी कबाब की भी recipe शेयर की। आज मैं आपके साथ दिल्ली की फ़ेमस Qureshi Kabab की recipe शेयर करने जा रही हूँ। Qureshi Kabab purani delhi के फ़ेमस डिशों में से एक डिश है, जिसे ऑल ओवर इंडिया में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। इसे घर में कैसे बनाना है इसकी recipe मैं आपके साथ शेयर करूँगी। साथ में Qureshi Kabab के साथ जो हरी चटनी दी जाती है उसकी recipe भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये चटपटी चटाखेदार चटनी बनेगी कैसे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। इसे घर में कैसे बनाएँगे। तो सबसे पहले एक चॉपर में मैंने चार से पाँच हरी मिर्च ले ली है और एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है। और अब इसमें मैंने हाफ के जी Mutton का keema डाल लिया है और इसे भी बारीक चॉप कर लेना है। मैंने इसमें ही साथ में one tablespoon ginger garlic paste भी डाल लिया था, जो मैं दिखाना भूल गई। और अब इसमें हमें नमक ऐड करना है। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए। मैंने वन टेबल स्पून नमक डाला है। और अब इसमें रोस्टेड ज़ीरे का पाउडर डालना है। फ्रेंड्स, ज़ीरे को थोड़ा सा रोस्ट करके तब इसे पाउडर बना के डालना है। हाफ टेबल स्पून मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर डाली है। वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर बहुत ही थोड़ा डालना है। देगी लाल मिर्च पाउडर मैंने डाल लिया है हाफ टेबल स्पून और साथ में हाफ टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर भी डाला है। हाफ टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च डाली है। तीखा आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग देखिए, क्योंकि इसमें मैंने हरी मिर्च भी डाली थी। और हाफ टेबल स्पून कुटा हुआ साबुत धनिया डाल लेना है। साथ में वन टेबल स्पून मैंने चाट मसाला डाला है। इससे इस Qureshi Kabab में बहुत ही अच्छा सा चटपटा सा टेस्ट आता है। और अब इसमें मैंने कबाब के मसाले का पाउडर ऐड किया है वन टेबल स्पून। इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाला हुआ है फ्रेंड्स, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और अब बेसन को इस तरह से रोस्ट करके इसमें डालना है। तो ये मैंने टू टेबल स्पून लिया है। साथ में बारीक कटा हरा धनिया डालना है, बारीक कटे हुए पुदीने के पत्ते डाल लेने हैं और थोड़े से बटर को मैंने मेल्ट करके इसमें डाल लिया है और आधे नींबू को इसमें स्क्वीज़ कर लिया है। बटर डालने से ये होगा कि कबाब अच्छे से सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार होंगे। और अब इस कबाब के मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले इस कबाब में अच्छे से मिल जाएं। और अब इस कबाब के मिक्सचर को इस बर्तन में अच्छे से फैला लेना है। इस तरह से देखिए स्पेस बना लेनी है। और अब इसमें हमें एक स्मोकी फ्लेवर देना है। तो इसके लिए एक फॉयल पेपर में मैंने कोयले को डाल लिया है और इसमें थोड़ा सा तेल डाल करके आधे घंटे तक के लिए इसे ढक करके छोड़ दिया है। फ्रेंड्स, अब चटपटी चटाखेदार हरी चटनी तैयार करनी है। इसके लिए एक मुट्ठी मैंने हरा धनिया ले लिया है और साथ में कुछ पुदीने के पत्ते डाल लिए हैं। दो से तीन हरी मिर्च डाल ली है और दो लहसुन की कलियां डाल लेनी है। फिर इसमें मैंने हाफ टेबल स्पून सादा नमक डाला है, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा डाल लिया है, साथ में काला नमक इसमें डाला है हाफ टेबल स्पून।
और साथ में हाफ टेबल स्पून चाट मसाला भी डाल लिया है। और अब हाफ नींबू को इसमें स्क्वीज़ कर लेना है। तो फ्रेंड्स, काला नमक और चाट मसाला इस चटनी में ज़रूर से डालें और अब थोड़ा पानी डाल करके इस चटनी को तैयार कर लेना है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, चटपटी चटाखेदार ये हरी चटनी बनकर तैयार हो गई है। तो इसे आप थोड़े से दही के साथ मिक्स कीजिए और फिर सर्व कीजिए कबाब के साथ, या फिर आप इसे टिक्का के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त लगती है खाने में। फ्रेंड्स, इस चटनी को चटपटी और चटाखेदार बनाने के लिए काला नमक, चाट मसाला और नींबू का जूस डालना होता है, जिससे ये चटनी बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होती है। फ्रेंड्स, इस कबाब के मिक्सचर में मैंने स्मोकी फ्लेवर दे दी है, तो कोयले को हटा लेना है और इस मिक्सचर को फिर से एक बार मिक्स कर लेना है। और अब इसका हमें सीख कबाब तैयार करना है। तो इस तरह की एक सीख ले लेनी है या स्क्यूअर्स लेना है, या अगर आपके पास पेंसिल है या स्ट्रॉ है आप उस पर भी ये कबाब लगा सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से आपको बस हल्के हाथों से प्रेस करते जाना है और ये सीख कबाब लगकर तैयार हो जाएगा। देखिए इसको बनाना कितना आसान है। फ्रेंड्स, इसे आप सीख या स्क्यूअर्स या फिर स्ट्रॉ या पेंसिल के ऊपर हल्के हाथों से, बस हाथों में इस तरह से तेल लगाइए, इसे प्रेस कर करके निकालते जाइए, बस आपका कबाब बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने फिर हाथ पे थोड़ा तेल लगाया और इसे प्रेस करते करते मैं कबाब की शेप दे दूंगी और ये परफेक्ट कबाब बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास सीख या स्क्यूअर्स नहीं है तो इसे आप हाथों की मदद से भी बना सकते हैं। कबाब का छोटा सा पोर्शन हाथ पे लेना है और इस तरह से रोल करते जाना है और कबाब की शेप दे देनी है। और ये देखिए, सारे कबाबों को मैंने इस तरह से बना लिया है और अब इसे हमें शैलो फ्राई करना है। इसको सेकने के लिए या तो आप फ्राई पैन या इस तरह के नॉन स्टिक तवा का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने थोड़े से तेल डाल लिए हैं और तेल को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। तवा अच्छा गर्म हो गया है और अब इस पर एक एक करके हमें कबाब को इस तरह से डाल लेना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है और इसे हमें तीन से चार मिनट तक एक साइड सेक लेना है और फिर इसे फ्लिप करके दूसरे साइड सेकते जाना है। फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम मीडियम टू लो ही रखेंगे और इसे धीरे धीरे पलट करके चारों तरफ से सेक लेंगे ताकि कबाब में चारों तरफ बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आने लगे। इसको फ्लिप करने में ज़्यादा तेज़ी ना करें वरना ये टूटने लगेगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, कबाब में कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। और अब इसके ऊपर हमें थोड़ा थोड़ा बटर लगा लेना है ताकि कबाब थोड़ा और जूसी और सॉफ्ट बनकर तैयार हो। और ये देखिए फ्रेंड्स, परफेक्ट Qureshi Kabab बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं प्याज, नींबू और चटपटी चटाखेदार हरी चटनी के साथ। साथ पे Qureshi Kabab के ऊपर मैंने बटर लगाया है ब्रश की हेल्प से। आप चाहें तो इसके ऊपर मेल्टेड बटर डालें, जैसे कि Qureshi Kabab वाले सर्व करते हैं। तो मैंने बस ब्रश की मदद से इस पे बटर लगा लिया और ये परफेक्ट Qureshi Kabab बनकर तैयार हो चुका है।
और अब मैं आपको इसे एक बार तोड़ कर दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट, टेंडर और जूसी बना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना जूसी ये कबाब बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और देखिए दिल्ली की फ़ेमस Qureshi Kabab खाने में कितनी टेस्टी और ज़बरदस्त लगती है। दिल्ली की फ़ेमस इस Qureshi Kabab की recipe आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपकी ये कबाब कैसी बनी। मिलते हैं हम आपसे एक नई recipe के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।